क्रिएटिव लिबर्टी के बहाने आस्था पर निशाने। बुद्धिजीवियों और बॉलीवुड को इस बात पर मंथन करना चाहिए, भगवान श्री राम और ramayan से हमारी आस्था जुड़ी हुई, इसलिए उनसे जुड़ी हुई किसी भी चीज को लोकतांत्रिक तरीके से विरोध करना हमारा संवैधानिक अधिकार है। सबसे बड़ा सवाल है कि अगर आने वाली पीढ़ी ramayan को इस तरह देखेंगी तो वो उसके महत्व को कैसे समझेंगी। ये सिर्फ एक मनोरंजन का साधन मात्र बनकर रह जाएगी। आस्था में जमाने के बदलाव का तर्क देना बेवकूफी है। आस्था कभी नहीं बदलती, इसलिए क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर अभिव्यक्ति की आजादी का ढोल पीटना बंद कीजिए। ramayan और महाभारत हमारी सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत है। भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण हमारे परम पूज्य ईश्वर हैं और इनसे जुड़े हुए दूसरे पात्र भी हमारे लिए अनुकरणीय और पूज्य हैं। इनसे संबंधित कोई भी बदलाव हमें स्वीकार नहीं है। हमें अपने अतीत के पात्रों और उनके द्वारा स्थापित मूल्यों पर अथाह गर्व है। नमस्कार, आप देख रहे हैं janmat ki pukar RK Jayswal के साथ। adipurush अल्टीमेटम ने adipurush मूवी के टीजर के रिलीज होने के बाद पूरे भारत में विवाद और बहस छेड़ दी है। कई बार ऐसा लगता है कि Hindu देवी देवताओं का उपहास उड़ाना, सनातन धर्म का मजाक बनाना और देवी देवताओं को गलत तरीके से चित्रित करना नए ट्रेंड का हिस्सा बन गया है। ऐसा करने वालों को लगता है कि ये सब करने से वह काफी कूल लग रहे हैं। कई बार बोलने की आज़ादी के नाम पर, तो कभी धार्मिक स्वतंत्रता के नाम पर या फिर कला की आज़ादी के नाम पर अक्सर Hindu देवी देवताओं का मजाक उड़ाया जाता है। आखिर सस्ती पब्लिसिटी के लिए कब तक Hindu धर्म और देवी देवताओं का अपमान होगा? एक सवाल और उठता है कि आखिर लोगों में इतनी हिम्मत आती कहां से है? अब यूं ही मेरे मन में एक सवाल आया कि किसी और धर्म के देवता या गुरु होते तो क्या इसी तरह से उनका भी मजाक उड़ाया जा सकता था? यह Hindu देवी देवताओं की खिल्ली उड़ाने का पहला मामला नहीं है। रोज सोशल मीडिया, टीवी और अन्य मंचों पर Hindu धर्म के देवी देवताओं का जो मजाक उड़ रहा है, इस पर हमने चुप्पी ओढ़ रखी है। ऐसा नहीं है कि हम लोगों को बुरा नहीं लगता है, लगता है, बस हम सोचते हैं कि इसका विरोध कोई और कर देगा। सोचने की बात है कि किसी भी धर्म का मखौल उड़ाने वाले व्यक्ति की भावना क्या होती है। सच तो यह है कि Hindu धर्म में ही ऐसे कई लोग हैं जो आपको खुद टारगेट करते हैं। क्या फैक्ट्स पर क्रिएटिविटी की जीत होगी? हमें भ्रमित परिस्थिति की तंत्र के यूएस रूप की ओर धकेल रहा है, जहां सही को गलत से और अच्छे को बुरे से अलग करना मुश्किल है।
उत्तर बहुत सरल है। रचनात्मकता एक ऐसे क्षेत्र में शामिल हो सकती है जो धर्म के पहलुओं और सिद्धांतों को बदलने की कोशिश नहीं करता है। रचनात्मकता का उपयोग दोनों तरह से किया जा सकता है, नुकसान पहुंचाने के लिए या अच्छा करने के लिए। रचनात्मक कार्य जो समाज पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, हतोत्साहित करते हैं और उन्हें खुले तौर पर खारिज कर दिया जाना चाहिए और इसमें शामिल है फिल्मों में अत्यधिक भ्रष्टाचार जो काल्पनिक है और वास्तविक घटनाओं से संबंधित नहीं है। महिलाओं को वस्तुओं के रूप में चित्रित करना, शराब को बढ़ावा देना और व्यभिचार आदि। मुख्य मुद्दा यह है कि आज हम रचनात्मक कलाकारों की जिम्मेदारियों के बीच अंतर नहीं कर पा रहे हैं और यदि इन जिम्मेदारियों का उल्लंघन करते हैं तो उन्हें दंडित किया जा सकता है, लेकिन यह कानूनी प्रक्रिया के अनुसार ही किया जाना चाहिए। लोकतांत्रिक राज्य अपने नागरिकों के किसी भी बौद्धिक संपदा पर प्रतिबंध या प्रतिबंध के खुले तौर पर वकालत नहीं कर सकता है। चुनौती सभी कलाकारों और लेखकों के अधिकारों की रक्षा करने की है, जबकि समान रूप से उन्हें समाज को प्रभावित करने की कोशिश के लिए दंडित करने के लिए कानून है। यह बहुत सीधा है और यहाँ हम एक ऐसे मुद्दे पर लगातार बहस कर रहे हैं जिसे समान ज्ञान से निपटा जा सकता है। तथाकथित बॉलीवुड सभी को निशाना बना रहा है। अभिव्यक्ति की आज़ादी तभी तक है जब तक किसी दूसरे समुदाय की आस्था पर चोट न करे। धार्मिक नायकों पर फिल्म में नायकों का सम्मान नहीं तो यह सनातनी आस्था पर कुठाराघात है। इस पर तत्काल प्रभाव से बैन लगना अति आवश्यक है। हिंदी फिल्म निर्माताओं को 60 और 70 के 70 के दशक की फिल्म निर्माण की ओर लौटना चाहिए, जहां अच्छे अभिनय, कहानी में मेलोड्रामा और अच्छे संगीत ने फिल्म को हिट बनाया। निर्माता लालची हो गए हैं और Hindu धर्म के साथ सीमा पार करने और स्वतंत्रता लेने को तैयार हैं। अभिव्यक्ति की आज़ादी सिर्फ एक धर्म के लिए क्यों? अगर किसी और धर्म के बारे में कोई कुछ बोल दे तो सरतन से जुदा या दोहरा मापदंड क्यों? एक अच्छे लोकतांत्रिक देश में जहां सब बराबर है, संवैधानिक तरीके से विरोध की आज़ादी सबको है, किसी को बीच सड़क पर मार देना सही या लोक, लोकतांत्रिक तरीके से विरोध करना। रामानंद सागर ने जब ramayan को टीवी पर प्रसारित किया तो इस देश के बहुसंख्यक समाज ने खुले मन से इसका स्वागत किया, किसी ने इसका विरोध नहीं किया। फिर आज ऐसा क्यों है कि लोगों को Hindu धर्म से जुड़ी फिल्मों का विरोध करना पड़ रहा है?
बुद्धिजीवियों और बॉलीवुड को इस बात पर मंथन करना चाहिए। भगवान श्री राम और ramayan से हमारी आस्था जुड़ी हुई है, इसलिए उनसे जुड़ी हुई किसी भी चीज को लोकतांत्रिक तरीके से विरोध करना हमारा संवैधानिक अधिकार है। सबसे बड़ा सवाल है कि अगर आने वाली पीढ़ी ramayan को इस तरह देखेंगी तो वो भी उसके महत्व को कैसे समझेंगी? ये सिर्फ एक मनोरंजन का साधन मात्र बनकर रह जाएगी। आस्था में जमाने के बदलाव का तर्क देना बेवकूफ़ी है। आस्था कभी नहीं बदलती, इसलिए क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर अभिव्यक्ति की आज़ादी का ढोल पीटना बंद कीजिए। ramayan और महाभारत हमारी सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत है। भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण हमारे परम पूज्य ईश्वर हैं और इनसे जुड़े हुए दूसरे पात्र भी हमारे लिए अनुकरणीय और पूज्य हैं। इनसे संबंधित कोई भी बदलाव हमें स्वीकार नहीं है। हमें अपने अतीत के पात्रों और उनके द्वारा स्थापित मूल्यों पर अथाह गर्व है। मित्रों, यह video आपको कैसा लगा कृपया कमेंट में हमें जरूर बताएं। अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।